मॉम घर कब आएंगी? शिंचार नोहारा नियूज गुड आफ्टर नून का सुकाबे? अहुँँँद देखते हैं आज की काज़ा खबर ये है मेरी मॉम जो मेरी ही घर पे रहती है पर आज कल नहीं रहती मेरी मॉम यानि मिच्सी नोहारा अब का घर वापस नहीं आएं और जानकारी के लिए मैं रिपोर्टर हिमावारी के पास जाओंगा हिमावारी क्या? नहीं हिमावारी मेरी तक कोई कलती नहीं थी क्या तुम ये बात यकिन से कह सकती हो? समझ के या इस बारे में हम और बात करेंगे एक छोटे से ब्रेक के बाद तुमसे दुबारा मिलकर खुशी हुई बुचे भी पता नहीं उसके बात चाहता है या नहीं मैं चला गया तुमने शीरो को सिर पर क्यों उठाया हुआ है? शीरो ने कहा वो मेरे सर पर बैठेगा शीरो तुम्हें मज़ा आया ना? अरे इससे नीचे उठारो देखो शीरो बिलकुल गीला हो गया है लेकिन डाड इससे दो फाइदे हुए पहला फाइदा ये कि शीरो की बज़र से मैं गीला नहीं हुआ और दूसरा फाइदा ये कि शीरो को चल कर नहीं आना पड़ा पर वो भीट थो गया ना? तुम अखेले ही आये हो क्या? अच्छा तो फिर... आप बिना डाड मैं शीरो के साथ आया हूँ मुझे लगा मिच्छी आई है क्या हो गया तुम्हें अच्छानक? मौम ने मुझे वादा किया था कि वाज मेरे लिए चाप को भी लेकर आएंगी पर वो तो अभी यहां पर नहीं है ना बिटा अरे अब क्या हो गया? दैड, अगर मौम मुझे किया वादा पूरा नहीं कर पाएं तो आप तो कर सकते हैं ना? नहीं मैं नहीं कर सकता और तुम मुझे यह बताओ के तुम अब तक कर क्या रहे थे? रिपोर्टिंग कर रहा था नहीं कर रहा था दैड, आप तो कुछ खा लीजिए ना आपने कुछ और नहीं बनाया नहीं बेटा, अब ही सिर्फ यही है, इसी को खालो, मैंने कुछ नहीं बनाया फिर आप कब बनाएंगे? यह प्रोग्राम खत्म हो जाए, उसके बाद बना देगा हम बाहर से भी तो कुछ मंगा सकते हैं ना? नहीं मंगा सकते पता नहीं मॉम कब आएंगी? अगर हो होती, तो खाने को कुछ अच्छा मिल जाता कहाना थोड़ी देर में बना दूंगा दीदी, बोलो मुसाई, आप यहां कब तक रहेंगी? वैसे आप यहां रहने क्यों आई हैं? वो तुम से मिले वे मुझे बहुत दिन हो गय थे ना, इसलिए मैं नहीं मानती, मैं यहां कितने दिन रह सकती हूँ? वैसे तुम भी तो मेरे घर में इतने दिनों तक रही थी ना, मैंने तो तुम से कभी कुछ नहीं कहा? आप कहना क्या चाहती हैं, मैं तो आपके घर कितने भी दिन रह सकती हूँ, आप मेरी बड़ी बेहन जो है न तो उससे क्या, मैंने सोचा था कि मैं कुछ महिने तुम्हारे पास रहूँगी क्या सच में हाँ, रहना तो चाहती हूँ अगर तुम्हे कोई अकराज ना हो तो, पर शायद तुम ऐसा नहीं चाहती हो ये आप क्या कह रहे हैं वैसे मैं इतनी आसानी से यहां से जाने वाली नहीं हूँ मुझे कुछ समझ नहीं आ रहा पता नहीं अब इस वक्त कौन आ गया तो तुम जाकर देखती क्यों नहीं देखती हूँ यो अरे शिंचैन तुम, तुम यहां क्या कर रहे हो मैंने आपको डूंडी लिया मुझे अपने खूफिया जासूसों से बता चला कि आप मुसाई मौसी के घर है और फिर मैं आपसे मिलने के लिए सीधा यहां पर आ गया माम ये तुमने अच्छा किया जो तुम मुझे से मिलने यहां आ गया अब क्या करेंगी दीदी, अब तो आपको जाना ही होगा मैंने कहा ना मुसाई कि मैं कुछ दिन तुम्हारे पास रहूंगी तो तुम यहां दीदी को लेने आए हो शिंचन तुम्हें दैज ने यहां भेजा है दैज कह रहे थे, तुम जाना चाहते हो तो जाओ शिंचन अच्छा तो यह बात है, तो यह पताओ शिंचन तुम यहां क्यों आए हो आपने वादा किया था ना कि आप मुझे चापको भी देंगी मैंने तुमसे कब वादा किया आप चाहें क्यों न बूल गई हूँ लेकिन मैं ये बात बिल्कुल नहीं बूला मुझे तो ऐसे कुछ याद नहीं आ रहा किया था किया था यह आपकी पुरानी आदत है आप हमेशा वादा करती है और फिर भूल जाती है दीदी मैं कभी भी कुछ भी नहीं भूलती हूं समझी मेरे पास इसका सबूत भी है हाँ सबूत यह देखिए हाँ यह क्या है इस बुख में लिखा है कि आपने कौन-कौन से वादे किये और उन्हें पूरा नहीं किया यह बुख तुम्हें कब और कहां से मेनी मुझे है किसकी बुक है मॉसी यह मेरी नोट बुक है इसमें मैंने सब कुछ लिखा है आपके कुछ याद आया मॉम नहीं कुछ भी याद नहीं आया मैं जब आपके घर आई थी तो आपने वादा किया था कि आप मुझे अपने साथ शॉपिंग ले जाएंगी पर आप अकेले ही चली आपने अपना वादा पूरा नहीं किया दीदी क्या है यह मुझे दो तुमने पता नहीं क्या वेकार की चीज़ें इसमें लिखी हुई है मैंने कुछ भी बेकार नहीं लिखा है दीदी आपने जो किया बस वही लिखा है पता नहीं तुम लोग क्या बोले जा रहे हो मुझ कि नहीं होता कि तुमने सब चीजे लिखका रख ली है लगता है घर जाने को वक्त हो गया अब घर चलना चाहिए सुनो शिंचें तुम ये रख लो बेटा नया सौरुपे का सिक्का बेटा सिक्के को ध्यान से रखना कही रास्ते में गिराम मत देना अच्छा और सीधा घर ज अच्छा शिंचान ये बताओ कि तुम अपनी मॉम से मिलने मुझसे बिना पूछे क्यों चाले गए मैंने जादा जा कि मॉम को बाद में पच्टावा हो क्यों होने बादा पूरा नहीं किया पूछ कर भी तो जा सकते थे अगली बार से पूछ कर जाना आज सारा खाना मैंने बनाया है कैसा लगा तुम्हें बढ़िया है ना खाना तो बहुत तेस्टी बना है पर इसमें नमक धोड़ा कम है दीदी मुसाही मैंने तो सोचा भी नहीं था कि तुमारे पास एक्स्ट्रा मैट्रेस होगा याद है बच्पन में हम दोनों साथ साथ सोते थे कितने अच्छे दिल हुआ करते थे ना इससे मुझे अचानक कुछ याद आ गया अप क्या याद आ गया ये रहा आपने बच्पन में मुझे से वादा किया था कि आप मुझे कहानिया सुनाएंगी पर आपने मुझे बच्पन में कभी भी कोई कहानी नहीं सुनाई याद है आपको क्या मैंने ऐसा कुई वादा किया था? हाँ किया था आपने पर मुझे तो कुछ भी याद नहीं आ रहा देखा अपने वादे आप कितनी जल्दी भूल जाती है दीदी अब ये बात तो पुरानी है याद कैसे होगी? इसमें मैंने और भी कुछ लिखा है अब और क्या लिखा है? जब मैं दस साल की थी तो मैं कॉमिक खरीद कर लाई थी और दीदी ने कहा था कि पहले तुम पढ़ लेना पर फिर उसके बाद उन्होंने उसे पहले पढ़ा और उन्होंने उसे खो भी दिया एक बार तो ऐसा हुआ कि दीदी ने मुझसे बिना पूछे मेरी सारी चॉकलिक्स खाली और मॉम से कहा कि मैंने वो खाली है अरे लगता है दीदी सो गई है ये कभी भी मेरी कोई बात पूरी नहीं सुनती है ये भी ना कितना बोलती है और अगले दिन माम माम शिन चैन तुम यहां क्यों आए हो लिज मुझे नाष्टा दे दीजिए हां अरे मेरा प्यारा बेटा नाष्टे में क्या बनाऊ मैं तुम्हारे लिए कर दू चाहिए माम ठीक है बेटा अरे मिस्टर नोहारा कैसे हैं आप अरे कैसी हैं आप मिस्स नोहारा इस वक बिजी तो नहीं होंगी ना शायद बिजी होंगी शिन चैन को अभी स्कूल जाना होगा ना मुझे दर असल उनसे एक बहुत ही जरूरी बात करनी है अरे कुछ हुआ है क्या अरे नहीं कुछ भी नहीं कुछ खास नहीं हुआ मैं बस लेट हो रहा हूँ अफिस के लिए चलता हूँ मुझे तुम काफी बदल गई हो सुबा जल्दी उठती हो और अच्छे से नाश्ता करती हो जब हमारे गर पर सीना तो दुपहर तक सोती रहती थी वैसे एक बात बताईए आप घर कब तक जाएंगी दीदी चली जाओंगी तनी जल्दी क्या है माम स्कूल जाने का टाइम हो गया हाँ हाँ मुझे पता है और हाँ? अरे नहीं मैं योशिनागा मैम को बताना ही बोल गई अब क्या करूँ? मुझे ही तुमारे पर साइकल तो है ना? बोलो जल्दी बताओ साइकल है की नहीं? मेरे पास तुन नहीं है दीदी पर आप मेरी नेवर से ले सकती है मिसिस नुहारा आई वाज पर तयार हो गया वो तो है आज पहुत दिनों के बाद शिंचेन टाइम से तयार हो गया ना अपना खयाल रखना बाई कितनी गंदगे पहला रखी है मैं सब को साफ कर देती हूँ हाँ नहीं मैं यहाँ पर कोई भी काम नहीं करूंगी जिसको करना है खुद कर ले मैं क्यों करूँ दीदी मुझे कुछ जरूरी काम है मैं जा रही हूँ हाँ तो ठीक है जाओ आप इस हर का खयाल रखेगा और सफाई भी कर दीजिएगा मुझे बताने की कोई जरूरत नहीं है मुझे सब पता है कर लूँगी एक थी चीटी। अरहे नहीं नहीं एक नहीं दो हाठी एक और को अजीश से और दो चीट folder आतं में सब्सुराइए मैसेज आ गया क्या हूत अब मैं के मेसेज का इंतजार कर रहे थी ना आ कि आपको ही मैसेज कर उनसे माफी माग लेने चाहिए ताकि वो जल्दी से घर वापस आजाएं क्यूँ अच्छा एडिया है ना अच्छा यह बताईए कि मैम का कोई जवाब आया क्या अरे जब मैंने इसे कोई मैसेज नहीं कि यहाख तो वो उसे जवाब क्यों देगी मैं भी आता हूँ जरा ठीक है क्या बेकार के मेसेज भेजता रहता ये शिंचन मुझे पता नहीं शिरो को खाना मिला भी हो गया नहीं क्यों उसे खाना नहीं मिलता क्या नहीं मौम आजकर शिरो ठीक से खाना नहीं खाता तुम चिंता मत कर शिंचन तुम्हारे डाड ने उसे खाना खिला दिया होगा दैड ने कुछ बनाया होगा तो यह तो खायगा ना बिचारा क्यों हैरी खाना नहीं बनाते क्या बनाते हैं पर हम खाना ही पाते पर वो तो अच्छा खाना बनाते हैं सच में सच में का क्या मतलब तुम जादा हसो मत आपका फोन बज रहा है दीडी येलो डैड का फोन है हो गई तुम्हारी डैड से बात ये लीजे माम मुझे उनसे बात नहीं करनी कोई बात नहीं तुम्हारे डैड क्या कह रहे थे उन्होंने खाना नहीं खाया उनके पेट में दर्द है क्या कहा, कहा दर्द है पेट में क्या, पेट में दर्द है हा माम नने तो मुझे यहीं बताया मुझे लगता है वो आजकल खाना ठीक से नहीं खा रहे मुझे अभी घर जाना होगा आज का ये खाना तो वाकई कमाल का है अरे मिच्सी तुम यहाँ शिंचैन ने मुझे बताया कि आपके पेट में दर्द है आप ठीक तो है ना बोलिए ना बताये ना मुझे मेरे पेट में कोई दर्द नहीं बलके मैंने तो भी रेस्टरॉंट से डिनर मंगाया है मिच्सी वो देखो आपने इसे फ्रिज में क्यों नहीं रखा बाहर तो ये खराब हो जाएगा अरे थोड़ा ज्यादा आ गया था खाना फिज में आ नहीं रहा है तो मैंने बाकी का खाना डाइनिंग टेबल पर ही रख दिया है मैं खा लूंगा इसे मैं तो बहुत ज्यादा डर गई थी हैरी वेकार में चिंता कर रही थी तुम मैं तो मिज़ाद कर रहा था अरे वाह तुम भी आई हो तो फिर चलो सब लोग मिलके डिनर करते हैं ठीक है वाह मज़ा आ गया बहुत टेस्टी खाना है सच में अब इतना ज्यादा भी मत खाओ ये ठीक नहीं है मैं ये बाद भी डायरी में लेखूंगी दीवी हाना वाकई टेस्टी हाना में चे बहुत ज़्यादा टेस्टी नहीं कोई कुछ भी कहले अंच भला तो सब भला